नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में अक्टूबर महीने का 50 सबसे महत्वपूर्ण करंट अफेयर को डिस्कस किया जाएगा केवल एक वीडियो में। और इसके जो 50 क्वेश्चन है इसमें से ऐसा एक भी प्रश्न नहीं है जिसे आप स्किप करके आगे बढ़ सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है जो आपके आगे आने वाले सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। तो आप सभी लोग वीडियो को ध्यान से देखिएगा। अगर वीडियो आप सभी को हेल्पफुल लगता है तो वीडियो अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और Telegram group join कर लीजिएगा। तो आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन। डिजिटल रूप से साक्षर देश की पहली ग्राम पंचायत कौन बनी है? तो पुलमपारा ग्राम पंचायत जो है डिजिटल रूप से साक्षर देश की पहली ग्राम पंचायत बनी है। किस राज्य में स्थित है? तो केरल राज्य में स्थित है। भारत का पहला भारत का पहला सौर ऊर्जा संचालित गांव किसे घोषित किया गया है? तो मोढेरा गांव को घोषित किया गया है। ये कहाँ पर स्थित है? तो गुजरात राज्य में स्थित है, गुजरात राज्य में स्थित है। भारत के पचासवें मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? तो डी वाई चंद्रचूड़ बने हैं। भारत के पचासवें मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ बने हैं। भारत का पहला cable stay cum suspension bridge किस नदी पर बनाया जा रहा है? तो कृष्णा नदी पर बनाया जा रहा है। जो cable stay cum suspension bridge है किन दो राज्यों को जोड़ेगा? तो तेलंगाना और आंध्र प्रदेश राज्य को जोड़ेगा। International federation of film critics ने सर्वकालिक सर्वश्रेष्ठ भारतीय फिल्म किसे घोषित किया है? तो पाथेर पांचाली को घोषित किया है। और इसके निर्देशक कौन थे? तो सत्यजीत रे इस मूवी के निर्देशक थे। ठीक है, इसे दोबारा देखिएगा। International federation of film critics ने सर्वकालिक, ध्यान रखिएगा, सर्वकालिक सर्वश्रेष्ठ भारतीय फिल्म किसे घोषित किया है? तो पाथेर पंचाली को घोषित किया है। और इसके निर्देशक कौन थे? तो सत्यजीत रे इसके निर्देशक थे। चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक तथा उपभोक्ता और दूसरा सबसे बड़ा निर्यातक देश कौन बना है? तो भारत देश बना है। ध्यान रखिएगा, चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक है और सबसे बड़ा उपभोक्ता है, और दूसरा सबसे बड़ा निर्यातक देश कौन है चीनी का? तो भारत देश है। हाल ही में चर्चा में रहा प्रचंड क्या है? हाल ही में चर्चा में रहा ये प्रचंड क्या है? तो हल्के लड़ाकू हेलीकॉप्टर है। क्या है? लाइट कम्बैक्ट हेलीकॉप्टर है, लाइट कम्बैक्ट हेलीकॉप्टर है। ठीक है, ध्यान रखिएगा, प्रचंड क्या है? एक हेलीकॉप्टर है। किस राज्य के मावमलुह गुफा को यूनेस्को ने दुनिया के पहले 100 आई यू जी एस भूवैज्ञानिक स्थल में शामिल किया है? तो मेघालय राज्य के मावमलुह गुफा को जो है यूनेस्को ने दुनिया के पहले 100 आई यू जी एस भूवैज्ञानिक स्थल में शामिल किया है।
भारत में पहला ग्लोबल ड्रोन एक्सपो 2022 का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो चेन्नई में किया गया है। कहाँ पर किया गया है? चेन्नई में किया गया है। चेन्नई तमिलनाडु राज्य में स्थित है। एशिया का सबसे बड़ा संपीड़ित बायोगैस संयंत्र का उद्घाटन पंजाब के संगरूर में किसके द्वारा किया गया है? तो केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी के द्वारा किया गया। केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी के द्वारा किया गया। इसे दोबारा देखिएगा, एशिया का सबसे बड़ा संपीड़ित बायोगैस संयंत्र का उद्घाटन पंजाब के संगरूर में किसके द्वारा किया गया है? तो केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी के द्वारा किया गया है। हाल ही में केंद्रीय वन और पर्यावरण मंत्रालय ने भारत का तैंतीसवां हाथी रिजर्व बनाने की मंजूरी दी है। किस राज्य में ये बनाने की मंजूरी दी गई है? तो उत्तर प्रदेश में ये बनाने की मंजूरी दी गई है, नोट कीजिएगा। और किस नंबर का है? तैंतीसवें नंबर का हाथी रिजर्व है। और आपको याद रखना है कि उत्तर प्रदेश का दूसरा है, उत्तर प्रदेश का दूसरा हाथी रिजर्व है और भारत का तैंतीसवां है। महिला एशिया कप 2022 का खिताब किस देश ने जीता है? तो भारत ने जीता है। और आपको याद रखना है भारत सातवीं बार एशिया कप जीता है। किसे हराकर जीता है? तो श्रीलंका देश को हराकर जीता है, श्रीलंका देश को हराकर जीता है। और आपको याद रखना है जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ था, T twenty world cup Australia में हुआ था, उसका विजेता कौन है? तो उसका विजेता आपके इंग्लैंड है। और उप विजेता कौन है? तो पाकिस्तान उप विजेता रहा है। पुरुष की बात कर रहे थे, ठीक है। फीफा अंडर सत्रह, फीफा अंडर सत्रह महिला विश्व कप 2022 का सातवां संस्करण भारत के कितने शहरों में आयोजित किया गया है? तो भारत के तीन शहरों में आयोजित किया गया है। कहाँ कहाँ किया गया है? भुवनेश्वर, गोवा और नवी मुंबई में किया गया है। कितने टीम भाग लेती है? तो सोलह टीम आपके भाग लेती है फीफा अंडर सत्रह महिला विश्व कप 2022 में, ठीक है। आपको याद रखना है कि फीफा अंडर सत्रह महिला विश्व कप 2022 का आयोजन जो है भारत के तीन शहरों में होता है। कहाँ कहाँ होता है? भुवनेश्वर, गोवा, नवी मुंबई में होता है। और इसमें आपके सोलह टीमें भाग लेती है। और इसका शुभंकर क्या है? तो ईबा इसका शुभंकर था, जिसे एशियाई शेर बोला जाता है। ईबा को एशियाई शेर बोला जाता है। और टूर्नामेंट का नारा क्या था? Kick off the dream, kick off the dream tournament का नारा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्रीलंका लेजेंड्स टीम को हराकर रोड सेफ्टी वर्ल्ड सीरीज 2022 का खिताब किस देश ने जीता है? तो सचिन तेंदुलकर की कप्तानी में जो है इंडिया लेजेंड्स के द्वारा जीता गया है श्रीलंका लेजेंड्स टीम को हराकर रोड सेफ्टी वर्ल्ड सीरीज, ठीक है।
और आपको याद रखना है कि जो रोड सेफ्टी वर्ल्ड सीरीज था, इसका ब्रांड एम्बेसडर कौन थे? तो इसका ब्रांड एम्बेसडर सचिन तेंदुलकर थे। कौन थे? सचिन तेंदुलकर इसके ब्रांड एम्बेसडर थे। पाँचवें खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 का आयोजन किस राज्य में किया जाएगा? तो मध्य प्रदेश राज्य में किया जाएगा। मध्य प्रदेश के आठ शहरों में जो है पाँचवें खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 का आयोजन किया जाएगा। इसका आयोजन कब से कब तक होगा? तो 31 जनवरी 2023 से 11 फरवरी 2023 तक इसका आयोजन किया जाएगा। चौथे खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन कहाँ पर हुआ था? तो हरियाणा के पंचकुला और चंडीगढ़ में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? हरियाणा के पंचकुला और चंडीगढ़ में हुआ था चौथे खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो सुजाय लाल थाउसेन बने हैं। सुजाय लाल थाउसेन बने हैं। बीसीसीआई के छत्तीसवें अध्यक्ष कौन बने हैं? Roger Binny. Roger Binny BCCI के छत्तीसवें अध्यक्ष बने हैं। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के अध्यक्ष और सह अध्यक्ष के लिए कौन सा देश को चुना गया है? तो भारत और फ्रांस को चुना गया है। अध्यक्ष के लिए भारत को और सह अध्यक्ष के लिए जो है फ्रांस को चुना गया है। सह अध्यक्ष के लिए फ्रांस को चुना गया है, ठीक है। और आपको याद रखना है कि पांचवी जो है आम बैठक कहाँ पर हुई थी? तो नई दिल्ली में हुआ था। पांचवी आम बैठक जो है अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का कहाँ पर हुआ था? तो नई दिल्ली में हुआ था। कांग्रेस के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? मल्लिका अर्जुन खड़गे कांग्रेस के नए अध्यक्ष बने हैं। इनका संबंध कर्नाटक राज्य से है। किसे हराकर कांग्रेस के अध्यक्ष बने हैं? तो शशि थरूर को हराकर कांग्रेस के अध्यक्ष बने हैं। ब्रिटेन का समतमनमा प्रधानमंत्री किसे नियुक्त किया गया है? तो ऋषि सुनक को नियुक्त किया गया है। किसे नियुक्त किया गया है? ऋषि सुनक को नियुक्त किया गया है। पहले भारतीय मूल के व्यक्ति ऋषि सुनक को जो है ब्रिटेन का समतमनमा प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है। ट्विटर के अंतरिम सीईओ कौन बने हैं? तो एलन मस्क बने हैं। एलन मस्क के पहले ट्विटर के सीईओ कौन थे? तो पराग अग्रवाल थे। जो पराग अग्रवाल हैं उन्हें बर्खास्त कर दिया गया है। अब जो है ट्विटर के अंतरिम सीईओ कौन बन गए हैं? एलन मस्क बन गए हैं। आपको पता भी है कि एलन मस्क ने जो है ट्विटर को खरीद लिया है। विश्व बौद्धिक संपदा संगठन द्वारा वैश्विक नवाचार सूचकांक 2022 जारी किया गया। इसमें भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो इसमें भारत को चालीसवां स्थान मिला है 132 देशों में। वैश्विक नवाचार सूचकांक 2022 में भारत को चालीसवां स्थान दिया गया है। वैश्विक भूखमरी सूचकांक 2022 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो भारत को 107वां स्थान मिला है 121 देशों में। और आपको याद रखना है कि 2021 में भारत को जो है 101वां स्थान मिला था वैश्विक भूखमरी सूचकांक 2021 में, जबकि 2022 में 107वां स्थान दिया गया। इसका मतलब है कि भारत में भूखमरी बढ़ा है।
हाल ही में फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने किस देश को ब्लैकलिस्ट कर दिया है? तो म्यांमार को ब्लैकलिस्ट कर दिया है। ईरान, उत्तरी कोरिया और म्यांमार, इन तीन देशों को जो है ब्लैकलिस्ट किया गया है। म्यांमार को किया गया है 2022 में, ईरान और उत्तरी कोरिया को पहले ही किया गया। इसे नोट कीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। साथ ही आपको याद रखना है कि पाकिस्तान को जो है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने जो है 2022 में जो है ग्रे लिस्ट से बाहर कर दिया है। पाकिस्तान को फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने ग्रे लिस्ट से बाहर कर दिया है, इतना आपको याद रखना है। मेडिसिन का नोबेल पुरस्कार 2022, मेडिसिन का नोबेल पुरस्कार 2022 किसे दिया गया है? तो स्वांते पाबो को दिया गया है। स्वांते पाबो को दिया गया है। इनका संबंध स्वीडन देश से है और किस लिए दिया गया है? तो मानव, मानव के क्रमिक विकास एवं मानव विकास के जीनोम की खोज के लिए जो है स्वांते पाबो को, स्वांते पाबो को जो है मेडिसिन का नोबेल पुरस्कार दिया गया है। मेरे साथ में बोलिएगा, स्वांते पाबो, स्वांते पाबो। इनका संबंध स्वीडन देश से है। इनको मेडिसिन का नोबेल पुरस्कार दिया गया है 2022 में और किस लिए दिया गया है? मानव के क्रमिक विकास एवं मानव विकास के जीनोम के खोज के लिए। साहित्य का नोबेल पुरस्कार 2022 किसे दिया गया है? तो एनी एनॉक्स को दिया गया है और इनका संबंध फ्रांस देश से है। इनका संबंध फ्रांस देश से है। साहित्य का नोबेल पुरस्कार 2022 किसे दिया गया है? तो एनी एनॉक्स को दिया गया है। इनका संबंध फ्रांस देश से है। शांति का नोबेल पुरस्कार 2022 किसे दिया गया है? तो शांति का नोबेल पुरस्कार जो है एक व्यक्ति और दो संगठन को दिया गया है। जो व्यक्ति हैं वो आपके बेलारूस के व्यक्ति हैं और उनका नाम है एलेस बियालियात्स्की। एलेस बियालियात्स्की ये आपके बेलारूस में क्या है? मानवाधिकार अधिवक्ता हैं। और एक रूसी मानवाधिकार संगठन है जिसका नाम है मेमोरियल और एक यूक्रेनी मानवाधिकार संगठन है जिसका नाम क्या है? Centre for civil liberties, centre for civil liberties. तो आपको याद रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। शांति का जो नोबेल पुरस्कार है एक व्यक्ति और दो संगठन को दिया गया है। व्यक्ति का नाम क्या है? एलेस बियालियत, एलेस बियालियत्स्की, बियालियात्स्की। और जो दो संगठन है, एक रूस का मानवाधिकार अधिकार संगठन है जिसका नाम है मेमोरियल और एक यूक्रेन का मानवाधिकार संगठन है जिसका नाम है सेंटर फॉर सिविल लिबर्टीज, उसका नाम है। नेक्स्ट पॉइंट है, शस्त्र रामानुजन पुरस्कार 2022 किसे प्रदान किया गया है? तो कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय के सहायक प्रोफेसर यूनकिंग टैंग को दिया गया है। यूनकिंग टैंग को दिया गया है। बत्तीसवें बिहारी पुरस्कार के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा किसे दिया गया है? तो डॉक्टर माधव हाड़ा को दिया गया है। डॉक्टर माधव हाड़ा को दिया गया है।
किस लिए दिया गया है? तो पचरंग चोला पहन सखी रे के लिए। किस उपन्यास के लिए? तो पचरंग चोला पहर सखी रे उपन्यास के लिए दिया गया है। ठीक है, किस भारतीय शहर को, किस भारतीय शहर को जो है वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड 2022 का पुरस्कार मिला है? तो हैदराबाद शहर को जो है वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड 2022 मिला है। किस श्रीलंकाई लेखक को seven moons of Maali Almeida के लिए बुकर पुरस्कार 2022 मिला है? तो सेहान करुणा तिलक को मिला है। सेहान करुणा तिलक को मिला है। वीवीआई पॉइंट है, इसे दोबारा ध्यान से सुनिएगा। किस श्रीलंकाई लेखक को seven moons of Maali Almeida के लिए बुकर पुरस्कार 2022 मिला है? तो सेहान करुणा तिलक को मिला है। और आपको याद रखना है ये दूसरे श्रीलंकाई व्यक्ति हैं जिन्हें बुकर पुरस्कार दिया गया है। Mahatma Gandhi rural industrial park योजना किस राज्य सरकार के द्वारा शुरू किया गया है? तो छत्तीसगढ़ राज्य सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। हाल ही में एंटी डस्ट अभियान, हाल ही में जो है एंटी डस्ट अभियान किस सरकार के द्वारा शुरू किया गया है? तो दिल्ली सरकार के द्वारा शुरू किया गया है एंटी डस्ट अभियान। नई दिल्ली में एक देश एक उर्वरक योजना की शुरुआत किसके द्वारा किया गया है? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया है। और जो आपको याद रखना है, जो ये उर्वरक है किस नाम से बिकेगा? तो भारत ब्रांड के नाम से उर्वरक बिकेगा। इसे दोबारा ध्यान से समझिएगा कि नई दिल्ली में जो है एक देश एक उर्वरक योजना, एक देश एक उर्वरक योजना की शुरुआत किसके द्वारा किया गया? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया। और जो ये खाद है किस नाम से बिकेगा पूरे भारत में? तो भारत ब्रांड के नाम से बिकेगा। अभी जो खाद है अलग अलग ब्रांड के नाम से बिकता है, अब जो उर्वरक है सिर्फ एक ब्रांड के नाम से बिकेगा, भारत ब्रांड के नाम से बिकेगा। ठीक है, भारतीय वायुसेना के लिए सी दो सौ पंचानवे एम डब्ल्यू परिवहन विमान विनिर्माण परियोजना की आधारशिला प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा कहाँ रखा गया? तो बड़ोदरा गुजरात में रखा गया। बड़ोदरा गुजरात में रखा गया है। सत्ताईसवां जलवायु परिवर्तन सम्मेलन कोप सत्ताईस का आयोजन किस देश में किया गया? तो मिस्र देश में किया गया है। और किस शहर में किया गया मिस्र के? तो शर्म अल शेख शहर में किया गया। शर्म अल शेख शहर में किया गया है। बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन 2023 किस देश में आयोजित होगा? तो फिजी देश में आयोजित होगा। फिजी की राजधानी कहाँ पर है? नाडी फिजी की राजधानी है। फिजी आपका याद रखना है कि एक द्वीपीय देश है। कहाँ स्थित है? तो प्रशांत महासागर में स्थित है। प्रशांत महासागर में स्थित है। तो आपको याद रखना है कि बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन 2023 जो है फिजी में आयोजित किया जाएगा।
उद्योग संवर्धन और आंतरिक व्यापार विभाग की ओर से आयोजित छह दिवसीय जीआई महोत्सव, जीआई टैग जानते हैं ना आप लोग ना, जीआई महोत्सव का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो वाराणसी में किया गया है, वाराणसी में किया गया। इसे दोबारा देख लीजिएगा कि उद्योग संवर्धन और आंतरिक व्यापार विभाग की ओर से आयोजित छह दिवसीय जीआई महोत्सव का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो वाराणसी में किया गया है। वाराणसी उत्तर प्रदेश में स्थित है। प्रधानमंत्री मोदी जी का संसदीय क्षेत्र है। चुनाव आयोग ने अपना नेशनल आइकॉन किसे बनाया है? तो एक्टर पंकज त्रिपाठी को बनाया है, एक्टर पंकज त्रिपाठी को बनाया है। अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ ने, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ ने जो है वर्ष 2021-22 का सर्वश्रेष्ठ पुरुष और महिला गोलकीपर किसे चुना है? तो पुरुष में भारत के पीआर श्रीजेश और महिला में भारत के सविता पुनिया को चुना है। पुरुष में पीआर श्रीजेश को और महिला में सविता पुनिया को अंतर्राष्ट्रीय महासंघ ने जो है वर्ष 2021-22 का सर्वश्रेष्ठ पुरुष और महिला गोलकीपर चुना है। मालाबार नौसैनिक अभ्यास 2022 किस देश में आयोजित किया जाएगा? तो जापान में आयोजित किया जाएगा। और आपको याद रखना है कि जो मालाबार नौसैनिक अभ्यास है इसमें कौन-कौन से देश भाग लेते हैं? तो भारत, अमेरिका और जापान। प्रति वर्ष इसका आयोजन किया जाता है। प्रति वर्ष जो है मालाबार नौसैनिक अभ्यास होता है। हाल ही में, हाल ही में किन-किन देश के नौसेनाओं के बीच, किन-किन देश के नौसेनाओं के बीच एक संयुक्त समुद्री अभ्यास इब्सामार 7 हुआ है? तो जो इब्सामार 7 अभ्यास है भारत, ब्राज़ील और दक्षिण अफ्रीका के नौसेनाओं के बीच में हुआ है। भारत, ब्राज़ील और दक्षिण अफ्रीका के नौसेनाओं के बीच में हुआ है। मानवीय सहायता अभ्यास टाइगर ट्रम्प अभ्यास, मानवीय सहायता अभ्यास जिसका नाम क्या है? टाइगर ट्रम्प अभ्यास किन दो देश, किन दो देशों की संयुक्त सेना के बीच में हुआ है? तो भारत और अमेरिका के संयुक्त सेना के बीच में हुआ है। इसे दोबारा ध्यान से सुनिएगा। ये मानवीय सहायता अभ्यास है जिसका नाम क्या है? टाइगर ट्रम्प अभ्यास किन दो देशों की संयुक्त सेना के बीच में हुआ है? तो भारत और अमेरिका के बीच में हुआ है। युद्ध अभ्यास उत्तराखंड के ओली में किन दो देशों की सेनाओं के बीच में किया जाएगा? तो भारत और अमेरिका के बीच में किया जाएगा। जो युद्ध अभ्यास एक्सरसाइज है ये भारत और अमेरिका के बीच में होता है और 2022 का जो अभ्यास है उत्तराखंड के ओली में होगा। कहाँ पर होगा? उत्तराखंड के ओली में होगा।
सिम्बेक्स सैन्य अभ्यास भारत और सिंगापुर के बीच में होता है। जो सिम्बेक्स सैन्य अभ्यास है भारत और सिंगापुर के बीच में होता है और आपको याद रखना है यह नौसैनिक अभ्यास है, नौसैनिक अभ्यास है। नौसेना की तीन कमान का हेडक्वार्टर कहाँ है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। जो नौसेना है इसकी तीन कमान है और इसका तीनों कमान का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो पश्चिमी नौसेना कमान का जो हेडक्वार्टर है ये मुंबई में, कहाँ पर है? मुंबई में पश्चिमी नौसेना का कमान का हेडक्वार्टर। पूर्वी नौसेना कमान का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो विशाखापट्टनम में है। दक्षिणी नौसेना कमान का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो कोचिंग केरल में, कोचिंग केरल में। से नोट कीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसका पीडीएफ को आप लोग Telegram group से डाउनलोड कर लीजिएगा। नेक्स्ट है, केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने सिंगल इंटीग्रेटेड पेंशन पोर्टल भविष्य का शुभारंभ किया है, जिसे एसबीआई के सहयोग से विकसित किया गया है। वीवीआई पॉइंट है। केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने जो है सिंगल इंटीग्रेटेड पेंशन पोर्टल, जिसका नाम क्या है, भविष्य का शुभारंभ किया है, जिसे एसबीआई के सहयोग से विकसित किया गया है। 10 अक्टूबर 2022 को भारत के पूर्व रक्षा मंत्री और सपा संस्थापक मुलायम सिंह यादव का निधन हो गया। ठीक है, यहाँ पर गलत लिखा गया है। 10 अक्टूबर 2022 को भारत के पूर्व रक्षा मंत्री और सपा संस्थापक मुलायम सिंह यादव का निधन हो गया है। ठीक है, राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस कब मनाया जाता है? तो 5 अक्टूबर 2022 को जो है राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस मनाया जाता है। आपको याद रखना है कि आपसे पूछा जा सकता है कि जो मुलायम सिंह यादव हैं ये रक्षा मंत्री कब बनते हैं, तो आप लोग जो उत्तर प्रदेश का एग्जाम दीजिएगा आप लोग गूगल से सर्च करके देख लीजिएगा कि रक्षा मंत्री कब बनते हैं। ठीक है, राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस कब मनाया जाता है? तो 5 अक्टूबर 2022 को मनाया जाता है। विश्व खाद्य दिवस कब मनाया जाता है? तो 16 अक्टूबर को विश्व खाद्य दिवस मनाया जाता है। और इसका थीम क्या है? किसी को भी पीछे ना छोड़े। जो विश्व खाद्य दिवस है उसका थीम क्या है? तो किसी को भी पीछे ना छोड़े, इसका थीम है। विश्व पोलियो दिवस कब मनाया जाता है? तो 24 अक्टूबर को जो है विश्व पोलियो दिवस मनाया जाता है। छिहत्तरवां भारतीय सेना का इन्फेंट्री दिवस कब मनाया जाता है? तो 27 अक्टूबर को मनाया जाता है। राष्ट्रीय एकता दिवस 31 अक्टूबर को मनाया जाता है। Ambedkar a life, Ambedkar a life पुस्तक किसके द्वारा लिखा जाएगा? तो कांग्रेस नेता शशि थरूर द्वारा लिखा जाएगा। अर्थशास्त्री डॉक्टर बिमल जलान ने from independence to self reliance mapping India's rise a global super power पुस्तक लिखी है। तो आपसे पूछा जाएगा, ये पुस्तक का नाम दे देगा कि from independence to self reliance mapping India's rise a global super power, ये पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है? तो अर्थशास्त्री बिमल जलान के द्वारा लिखा गया है। ठीक है, तो अक्टूबर से संबंधित जितना भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर थे सारे को डिस्कस कर लिया गया है। देखिए, अगर आप लोग को वीडियो हेल्पफुल लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। Thank you.